अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. मेरा नाम है शिज़ा मतलूब और मैं germany में रहती हूँ। सबसे पहले मैं आप सबका thanks करना चाहती हूँ जो लोग मेरे व्लॉग्स देख रहे हैं, पसंद कर रहे हैं और मुझे सब्सक्राइब कर रहे हैं। और अगर आपने अभी तक मेरा सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। आज मैं जिस टॉपिक पे बात करूँगी वो है किंडरवागन यानी स्ट्रोलर्स के हवाले से कि हम stroller, push chair, buggy, sport seats, Kinderwagen, बहुत ज़्यादा मैं भी कंफ्यूज हुई थी जब हम लोगों ने अपनी बेटी पैदा होने से पहले बाय करनी थी तो कि आखिर हम लोग ले के आए। एक Bassinet वाली होती है, बेबी शाले जिसको बेबी कैरियर बोलते हैं, ये सब चीज़ें बिल्कुल समझ में नहीं आ रही थी कि ऑनलाइन अगर हम विज़िट करते थे तो डिफरेंट नेम्स और ये और जर्मन वेबसाइट्स बेबी वन जो बेबी वॉल्स हैं वो ऑटोमेटिकली इंग्लिश में ट्रांसलेट हो जाती थी, तो बस एक कन्फ्यूजन फैली रहती थी कि कौन सा ब्रांड लें, किस किस्म की लें, कुछ समझ नहीं आती थी। फिर हम लोगों का जो तजुर्बा रहा, जो हम लोगों ने चीज़ एक्सपीरियंस की, वो मैं आपसे शेयर करूँगी। बहुत सारे ब्रांड्स अवेलेबल हैं मार्केट में, हर ब्रांड का अपना प्राइसेस है। और फिर हमें ये भी होता था कि अगर हम अपने बेबी के साथ ट्रैवल करेंगे pakistan या कहीं भी एयरपोर्ट पे क्या करेंगे हम लोग, क्योंकि कैबिन अप्रूव्ड स्ट्रॉलर्स रिलेटिवली काफ़ी एक्सपेंसिव थी और इवन हम लोगों ने सेकंड हैंड भी ईबे क्लाइनअनज़ाइगन और विंटेड पे देखी थी तो वो एक्सपेंसिव लगी थी हमें। खैर फिर हमारे फ्रेंड्स ने भी हमें मशवरा दिया कि abc design बहुत अच्छी है और abc design काफ़ी लोग रिकमेंड कर रहे थे और उसकी यूट्यूब पे हमने वीडियोस वगैरह देखी थी, सब लोग कह रहे थे कि बहुत अच्छी है और हम लोगों ने कहा चलो हम फिर abc design ही बाय करेंगे। बाय करने से पहले हम लोग बेबी वन और बेबी वॉल्स गए थे। जब हम बेबी वन गए थे हम लोगों ने वहाँ पे abc design के जो मॉडल था salsa air 4 उसको देखा, उसको यूज़ किया और फिर हम लोगों ने कहा कि चलो हम अब यही लेंगे, हम मुतमईन हो गए थे। और ये किंडरवागन ही हम बेसिकली स्पोर्ट्स सीट होती है, पुश चेयर भी इसी को कहते हैं, बग्गी थोड़ी सी डिफरेंट होती है। अब ये किंडरवागन तो डिसाइड हो गई थी। अब बात आ गई थी बेबी शाले यानी बेबी कैरियर जो बच्चे की कार सीट होती है जो ज़ीरो टू ज़ीरो मंथ्स से लेके वन ईयर तक यूज़ होती है। उसका सीन ये होता है कि बच्चा अगर वेट में नाइन के जी हो जाए और हाइट में सेवेंटी सिक्स सेंटीमीटर हो जाए, इन दोनों में से कोई भी एक चीज़ पूरी हो जाए तो फिर आप उसको कार जो प्रॉपर कार सीट होती है उस पर स्विच कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आपने वही कार सीट यूज़ करनी होती है जिसको हम बेबी कैरियर या बेबी शाले बोलते हैं। और जब हम बेबी वन गए थे उसमें जो सेल्स वुमेन थी उन्होंने हमें एक बात बताई थी कि जो जब आप बेबी शाले यानी बेबी कैरियर बाय कर रहे हैं तो वो जब आप ट्रैवल कर रहे हैं तो आपने बच्चे को दो घंटों से ज़्यादा उसमें नहीं रखना। आपने अगर लंबा ट्रैवल करना है तो आप ये कोशिश करें कि आप उसको दो घंटे मैक्सिमम उस में रखें और बाद में कम अज़ कम आधा घंटा उसको रेस्ट देना है आपने, यानी कि एक फ़्लैट सरफेस पे आप उसको लेटाएं या उसको गोद में डालें या जैसा भी है। तो जो लोग ट्रैवल करना चाहते हैं वो प्लीज़ ये बात अपने माइंड में रख लें, क्योंकि इससे बच्चे की नेक में प्रॉब्लम आ सकती है, उसकी बैक में प्रॉब्लम आ सकती है। और न्यू बॉर्न बेबी को हमेशा रिकमेंड किया जाता है यहाँ पर कि वो फ्लैट सरफेस पे वो सोए, और छोटा बच्चा ज़ाहिर सोता ही है ना ज़्यादा। तो जिन मदर्स को नहीं पता और वो इस तरह कंटिन्यू रखती हैं कि अपने बच्चे को पूरी पूरे दिन पूरी पूरी रात उसी में लिटाई रखती हैं, प्लीज़ वो इस तरह मत कीजिए, क्योंकि मैं भी first time mom थी, मुझे भी ये बात नहीं पता थी। और ओके, अब वापस आते हैं abc design के रिव्यू पे। सबसे पहला पॉइंट जो इसका बहुत अच्छा है वो ये है कि अब मैं ये एक हाथ से मोबाइल पे वीडियो बना रही हूँ और मैं एक हाथ से ये देख लें, ये चढ़ाई है, ईजी टू हैंडल, बहुत ईजी टू हैंडल है, ये एक हाथ से भी बहुत अच्छे से हैंडल हो जाती है। दूसरी इसकी अच्छी बात यह है कि इसका यहाँ से आप इसका बटन होता है नीचे, उसको दबाएं तो हाइट एडजस्ट हो जाती है। मेरा तीसरा अच्छा पॉइंट ये है कि जो सीट है ये पूरी, इसकी हाइट बहुत अच्छी है इस पूरी किंडरवागन की, और जो इसकी सीट है वो काफ़ी रूमी है, बच्चा बड़े आराम से बैठता है और बड़े कंफर्ट के साथ सो भी जाता है। और ऊपर इसकी कैनोपी भी बहुत अच्छी है, यूवी प्रोटेक्टेड है। और इसका फ़ायदा ये है कि इसके टायर शॉक एब्जॉर्बर हैं, यानी यानी इसकी मिसाल आपको एक आसान सी इस तरह दूंगी कि जब आप लिडल या कॉफलैंड कहीं भी जाते हैं, उस पर आप अपने अगर बच्चे को बिठाते हैं तो आप नोट करते होंगे कि बहुत ज़्यादा वाइब्रेशंस होती हैं, वाइब्रेट करते हैं, तो वो जो बहुत न्यू बॉर्न बेबीज़ होती हैं उनके लिए अच्छी नहीं होती इस तरह की वाइब्रेशंस। तो हम लोगों ने हर तरह की सरफेस पे ये यूज़ किया है और हम लोगों इसके कंफर्ट लेवल और शॉक एब्जॉर्बर से काफ़ी सेटिस्फाइड रहे हैं। ये सब तो हो गए इसके फ़ायदे, आप गूगल भी कर सकते हैं, आपको मोर और लेस यही बातें मिलेंगी। अब जो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज जो हमें ना खुद पता था कि हमारे साथ होने वाला है, ये देख रहे हैं कि अब हमारा जो घर है वो फ़र्स्ट फ्लोर पे है और हम लोगों का ये ग्राउंड फ्लोर से बाहर जब निकलते हैं तो इस तरीके से फिर थोड़ी सी और सीढ़ियाँ आती हैं और फिर हम लोग बाहर जाते हैं। सबसे पहले मैं इसकी ये वाला पार्ट ऊपर से लेके आती हूँ, नीचे रखती हूँ, ठीक है। फिर मैं वापस ऊपर जाती हूँ, फिर मैं इसकी सीट लेके आती हूँ और साथ में अगर कोई बैग पैक या कुछ और सामान हो वो लेके आती हूँ। अब तो मेरी बेटी बड़ी हो गई है, दो साल की है माशाल्लाह से, वो स्टेयर्स खुद उतर जाती है तो मेरे साथ ही आ जाती है। लेकिन जब ये न्यू बॉर्न थी और हमें बाहर जाना होता था, क्योंकि ज़ाहिर है बच्चे को वॉक पे लेके जाना रिकमेंडेड होता है, फ्रेश एयर उसको ज़रूरत होती है, लेके मैं जाया करती थी उसको। तो उसको फिर पहले मैं उसको ऊपर सेफ़ घर में से ही उसके इर्द गिर्द पिलोज़ वगैरह ये वो कीज़ अपने पास रखना, इस हैसल से गुज़रती थी। फिर मैं ये सारे पार्ट जोड़ती थी, फिर मैं ऊपर से अपनी बेटी लेके आती थी और साथ में ये भी मुझे टेंशन होती थी कि कोई मेरी ये उठा के ही ना ले जाए, भगा के ही ना ले जाए। खैर यहाँ ऐसा होता नहीं है, but still you know Pakistani हूँ, ऐसे ख़यालात आ सकते। और फिर जब मैं घंटा डेढ़ घंटा डिपेंड करता है आप बाहर कितना रहते हैं, बहरहाल जितना भी बाहर रहते हैं, एक न्यू मदर जो होती है वो वैसे ही थोड़ी जल्दी एग्जॉस्ट हो जाती है, इतना उस, उसका स्टेमिना मेरा आहिस्ता आहिस्ता बिल्डअप हुआ था। तो होता ये था कि मैं जाती थी बाहर और जब मैं वापस आती थी, वापस आके मेरी बेटी क्योंकि मेरी फ़ीट पे थी तो उसको लगी होती थी भूख। मैं सबसे पहले अपनी बेटी ऊपर छोड़ के आती थी और वो जो टेंशन होती थी कि अब मेरी बेटी ऊपर अकेली है और पाँच मिनट लग जाते थे मुझे ये सारा अपना वाइंड अप करने में, तो बस वो अलग परेशानी से मैं गुज़रती थी। और बस मैं सोचती थी कि बस पता नहीं किस क्यों हम लोगों ने ये किंडरवागन ख़रीद ली है, काश ना ख़रीदते, कोई और ब्रांड ले लेते जो इतनी लाइट वेट होती या ईजी टू हैंडल होती कि मैं चलो एक हाथ में वो उठा लेती और बस अपना चलो ज़्यादा से ज़्यादा दो चक्कर मेरे लग जाते। फिर इसी तरीके से मेरे चार सीढ़ियों के चक्कर लगते थे और फिर मैं अपनी बेटी को जाके पकड़ती थी। और पहले तो ये होता था कि मैं अगर कहीं बाहर से आती थी तो आधा घंटा मैं रेस्ट करती थी कि नहीं मैं तो बड़ी नवाब हूँ, मैं तो थक गई हूँ, मुझे तो कोई बंदा छेड़े ही ना। पानी भी खुद पीना होता था, हैंड वॉश करने होते थे मैंने, और अपनी हाइजीन का पहले ख्याल रखना होता था, फिर अपनी बेटी को उठा के। बहरहाल ये जो सारा प्रोसेस मैं आपको बता रही हूँ ना, ये जब इंसान गुज़रता है ना उस फेज़ से तो ही उस टाइम मुश्किल लग रही होती है। ऑफ कोर्स आप लोग सुनने वालों को शायद लगे कि ऐवें ही बोल रही हूँ मैं, लेकिन न्यू मदर्स के लिए ये मैं स्पेशली बताना चाह रही हूँ कि अगर आपका अपार्टमेंट भी इसी तरह का है कि आपको ऊपर नहीं है रखने की जगह, क्योंकि हमें ये पता था कि हम लोगों का जो घर की बेसमेंट है उसके उधर रखेंगे, और क्योंकि वहाँ से गार्डन का रास्ता गुज़रता था तो हम लोग इजीली मैनेज कर सकते थे। लेकिन हमें नहीं पता था कि नेबर्स हमारी बहुत नाइस थी, बहुत नाइस नेबर थी अनटिल हमारी बेटी नहीं पैदा हुई। जब हमारी बेटी पैदा हुई उसको तो उसके रोने से प्रॉब्लम शुरू हो गई, तो बस वो हमारा एक डिफरेंट स्टोरी स्टार्ट हो गई और अभी तक चल रही है, रुकी नहीं। और ये मेरे साथ ही नहीं, germany में रहने वाले कई लोगों के साथ ये प्रॉब्लम है कि नेबर्स इस तरह से करते हैं बिहेव। तो या तो आप अपने पहले नेबर से पूछ लें, उनको कॉन्फिडेंस में ले लें कि आप अपने घर के आगे ये रख सकते हैं या नहीं रख सकते। और जो सीट होती थी वो हम अपने अपार्टमेंट के अंदर रखते थे और बाकी वाला जो पार्ट है वो हम अपने अपार्टमेंट के बाहर रखते थे। दूसरा, अगर आपकी बिल्डिंग में लिफ्ट लगी हुई है ना तो वेल एंड वेल and good, फिर भी मैं आपको ये रिकमेंड करूँगी कि बाय करें, क्योंकि मेरी दूसरी फ्रेंड है वो उसके पास भी abc design है, उनके अपार्टमेंट में जो बिल्डिंग है उसमें एलिवेटर है तो उनको नहीं प्रॉब्लम हुई और उनके घर के बाहर इतनी जगह है कि वो उसको खड़ी कर सकते हैं।
Good.
दूसरा, ये आप तब लें जब आपका घर ग्राउंड फ्लोर पे, आपको ये वाले मसलों से नहीं दो चार होना पड़ेगा। तीसरा, बस आप ये देख लें कि आपने इसको कैरी कितनी सीढ़ियाँ चढ़ के करना है, और ये चीज़ आप अपने माइंड में ज़रूर रखिएगा ये किंडरवागन बाय करने से पहले, तो फिर इंशाल्लाह आपको डिसीजन मेकिंग में बहुत आसानी होने वाली है। अदरवाइज़ ये किंडरवागन मैं रिकमेंड करूँगी, ये बाकी इसमें बहुत अच्छी सारी बातें हैं। अब इंशाल्लाह हम जब अपने नए घर में शिफ्ट हो जाएंगे तो ऑफ़ कोर्स हम लोगों को ये प्रॉब्लम नहीं फेस करनी पड़ेगी इंशाल्लाह। दूसरा इसका ये डिसएडवांटेज है कि ये बहुत जगह लेता है गाड़ी में, गाड़ी की डिग्गी में बस यही आती है। फिर अब बात आती है कि हमें Bassinet स्ट्रोलर में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। सबसे पहली बात यह है कि ये ज़ीरो टू सिक्स मंथ्स तक यूज़ होती है, या तब तक आप कह लें यूज़ होती है जब तक आपका बच्चा बैठना नहीं स्टार्ट कर देता, क्योंकि जो बच्चा बैठना स्टार्ट करने से पहले उसका एक फ़ेज़ आता है कि वो उसका दिल करता है कि वो सर ऊपर उठाए। जब वो सर ऊपर उठाना शुरू करता है ना तो वो इस वाली Bassinet में बैठना नहीं पसंद करता, तो तब तक ये इस्तेमाल हो सकती है। तो जब हम लोगों ने ट्रैवल किया था स्ट्रासबर्ग फ्रांस में, तो हमें ये बहुत अच्छा लगा था हमें इसके साथ ट्रैवल करके, क्योंकि हमारी बेटी बड़ी कंफर्टेबली रही थी, आराम से लेटी रहती थी, खेलती रहती थी और उसका डायपर भी बड़े आराम से चेंज हो जाता था उसमें। अब बात आ जाती है आपके बेबी कैरियर की कि आप उसको अपनी किंडरवागन पे, स्ट्रोलर पे अटैच कर सकते हैं या नहीं कर सकते। जी आप बिल्कुल कर सकते हैं। या आप देख लें, आपने इस तरह के यूनिवर्सल अडॉप्टर abc design के मिलते हैं, वो बाय कर सकते हैं। ये इन इन ए, किस किस के साथ कंपेटिबल है ये आप ऑनलाइन भी आपको पता चल जाएगा। अमेज़ोन से मैंने बाय किया था और इसके ऊपर भी लिखा हुआ है। तो हमारी मैक्सी कोजी के साथ ये ईज़िली कंपेटिबल थी और हम लोग ये हम लोगों ने ये बाय किए थे और हम लोगों ने ईज़िली इसको अटैच कर लिया था अपनी मैक्सी कोजी को इसके साथ। तो हमारी एक कॉम्बी स्ट्रॉलर खुद ही बन गई थी, क्योंकि जो abc design की अपनी ये थी ना बेबी कैरियर, वो एक्सपेंसिव, और ये मैक्सी कोजी की हम लोगों को फिफ्टी यूरोज़ की बेबी मार्क्ड से मिल गई थी। तो सेकंड हैंड वगैरह लेने से बेहतर है कि आप बेबी मार्क्ड विज़िट कर लें, उसके क्यूपॉन्स आए हुए होते हैं कि इतने अगर आप हमसे बाय करेंगे तो आपको इतने परसेंट हम लोग क्यूपॉन देंगे। अब मैं आपको बताऊंगी प्राइसेस के बारे में। ये वाली हमें जो कॉम्बी स्ट्रोलर Bassinet वाली, Bassinet के साथ उसकी सीट और उसका जो स्ट्रोलर है, वो तीनों चीज़ें हमें मिली थी एट फिफ्टी यूरोज़ की कॉम्बी स्ट्रोलर। इसमें उसकी बेबी कैरियर नहीं था। पसंद हम लोगों ने ये शॉप भी की थी और ऑर्डर हम लोगों ने घर ऑनलाइन की थी। अब मुझे वेबसाइट याद नहीं आ रहा कि पता नहीं बेबी वॉल्स थी या बेबी वन थी, बहरहाल हम लोगों ने उस वेबसाइट से ऑर्डर की, लोगों के घर वो डिलीवर हो गई थी। तो मैंने अमेज़ोन पे देखा, यही चीज़ सेम चीज़ सेवन हंड्रेड की मिल रही थी। तो हम लोगों ने फिर अमेज़ोन से वो ऑर्डर की और उसको हम लोगों ने कंपेयर किया उसके बॉक्स को, तो सेम सेम था, model number everything was same. सिर्फ एक डिफरेंस था कि वो ट्वेंटी ट्वेंटी वन मॉडल था अमेज़ोन वाला और ये ट्वेंटी ट्वेंटी टू मॉडल था, लेकिन इस इस इन नंबर्स के अलावा किसी चीज़ का कोई फ़र्क नहीं था। तो फिर हम लोगों ने वो वाली रिटर्न कर दी एट फिफ्टी यूरोज़ वाली, और हम लोगों ने अमेज़ोन से जो सेवन हंड्रेड यूरोज़ की बाई की थी वो रख ली। अडॉप्टर्स आ गए थे फोर्टी यूरोज़ के और मैक्सी कोजी थी फिफ्टी यूरोज़ की। तो ये हमें टोटल पड़ गया था सेवन नाइन्टी यूरोज़ का। अच्छा, ये व्लॉग अब लंबा हो रहा है, आप लोगों ने मुझे सब्सक्राइब करना है क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि एयरपोर्ट ट्रैवल कैसा रहा था मेरा, एयरलाइन एक्सपीरियंस, क्योंकि मैं दो दफ़ा अपनी बेटी के साथ ट्रैवल कर चुकी हूँ। और, और साथ ही मैं आप लोगों को ये बताऊंगी कि आप लोग कौन सी किस किस्म की जो स्ट्रॉलर है, प्राम है, वो लेके जा सकते हैं एयरपोर्ट पे और आप pakistan में वो कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये वाले टॉपिक्स मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगी। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी मेरी, और मुझे सजेशन ज़रूर दीजिएगा, कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि मैं और किस किस्म का कंटेंट बनाऊँ। और सबसे अहम मैसेज उन लोगों के लिए जो मेरे रेनोवेशन व्लॉग का वेट कर रहे हैं। मेरे हस्बैंड बहुत बिज़ी हैं आजकल रेनोवेशन में, उन्होंने ऑफिस से छुट्टियाँ ली हुई हैं और उनका कुछ काम ऐसा है ऑफिस का कि उनको ट्रैवल करना पड़ता है, तो वो वाकई बहुत बिज़ी हैं। हम लोग भी अक्सर जो है मैसेज पे बात कर रहे होते हैं, क्योंकि जब हम आमने सामने होते हैं तो मेरी बेटी हमें बात नहीं करने देती। तो जैसे ही इंशाल्लाह उनको थोड़ा सा भी टाइम मिलता है, मैं क्योंकि रेनोवेशन व्लॉग वो बातें हैं जो मैं उनसे पूछनी पड़ती हैं मुझे, उसमें उनकी एक्सपर्टीज़ ज़्यादा है, तो इस वजह से मुझे उनकी हेल्प चाहिए होती है। तो बस थोड़ा सा और वेट कीजिए, इंशाल्लाह मैं बहुत जल्द अपना रेनोवेशन व्लॉग एक लेके आऊँगी। मीनवाइल आप मेरी बाकी वीडियोस देखें और उसको एंजॉय करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। ओके बाय, चाओ।